उत्तराखंड में 10 साल पुराने कॉमर्शियल वाहनों पर सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। दरअसल उत्तराखंड में अब 10 साल पुराने कॉमर्शियल वाहन नहीं चलेंगे। परिवहन विभाग ने इस मामले पर प्रस्ताव तैयार किया है। उत्तराखंड परिवहन विभाग की ओर से ये तैयार किए गए प्रस्तावों पर अगर संभागीय परिवहन प्राधिकरण की बैठक में मुहर लग जाती है तो देहरादून के साथ ही टिहरी, उत्तरकाशी और हरिद्वार में चल रहे 10 साल पुराने वाहनों का संचालन बंद हो जाएगा। इस फैसले से न सिर्फ लाखों कॉमर्शियल वाहनों का संचालन ठप हो जाएगा, बल्कि इससे जुड़े लाखों परिवारों के सामने रोजी रोटी का संकट भी खड़ा हो जाएगा। एक अनुमान के मुताबिक प्रदेश भर में ढाई लाख से अधिक कॉमर्शियल वाहन संचालित है। इनमें अधिकतर वाहन 10 साल से ज्यादा पुराने हैं। तो वैसे वाहन जो 10 साल पुराने हो चुके हैं उन सब पर प्रतिबंध लग जाएगा, वो नहीं चल पाएंगे। परिवहन विभाग ने तैयार किया है प्रस्ताव। पर्यावरण को देखते हुए ये फैसला लिया गया है। 10 साल पुराने कॉमर्शियल वाहनों को बंद कर दिया जाएगा। प्रदेश में ढाई लाख से ऊपर ऐसे कॉमर्शियल वाहन हैं जो इस वक्त चल रहे हैं और 10 साल से अधिक पुराने हैं, तो इनका संचालन बंद हो जाएगा। ABP Ganga संवाददाता विनोद कुमार इस खबर पे और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ चुके हैं। रुख करते हैं सीधे उनका। विनोद, जो अनुमान लगाया गया उसके मुताबिक प्रदेश भर में तकरीबन ढाई लाख से अधिक कॉमर्शियल वाहन संचालित हैं। इनमें से अधिकतर वाहन 10 साल से अधिक पुराने। एकाएक ये जो फैसला सामने आया है, इसको लेकर के क्या कोई नाराजगी, विरोधाभास देखने को मिल रहा है?
जी देखिए प्रिया, कि जिस तरह से अभी 10 साल जो पुराने कमर्शियल वाहन हैं उन पर रोक लगाने की एक कवायद उत्तराखंड में शुरू हो गई है। और आपको बताएं कि लगातार उत्तराखंड में करीब ढाई ढाई लाख ऐसे कमर्शियल वाहन हैं जिसमें टैक्सी है, मैक्सी है, ट्रक हैं, बसें हैं जो ढाई लाख की श्रेणी में आते हैं और कमर्शियल वाहन हैं जो 10 साल पुराने उस श्रेणी में आते हैं।
जी
उनको संभागीय परिवहन विभाग ने एक खाका तैयार किया है और 10 साल पुराने जो कमर्शियल वाहन हैं उन पर प्रतिबंध कर दिया जाएगा।
जी।
हालांकि अभी ये प्रक्रिया है, प्रस्ताव तैयार है। परिवहन परिवहन विभाग ने संभागीय परिवहन प्राधिकरण को ये प्रस्ताव सौंपा है। हालांकि आगामी 4 नवंबर को संभागीय परिवहन प्राधिकरण की बैठक होनी है, उस पर ये मंथन होगा, चर्चा होगी आखिरकार किस तरीके से इतनी बड़ी संख्या में जो 10 साल पुराने वाहन हैं उनको उस, उस पर प्रतिबंध किया जाए, तो वो आ, दे, देखने वाली बात होगी। इस पर प्रस्ताव तैयार है, चर्चा होनी है, लेकिन इतना ज़रूर है इस पूरे मामले पर इस फैसले का विरोधाभास ज़रूर होगा, क्योंकि परिवहन संगठन खुद आज सड़कों पर उतरेगा इस फैसले को लेकर, क्योंकि रोजी रोटी का संकट उनके सामने आएगा।
हम्म। बिल्कुल।
और करीब ये छोटी संख्या नहीं है कि ढाई लाख वाहनों की संख्या एक बहुत बड़ी संख्या है, छोटा प्रदेश है और ऐसे में जो ढाई लाख वाहन है वो भी संख्या बहुत है, उसमें टैक्सी है, मैक्सी है, ट्रक हैं, बसें हैं। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर कमर्शियल वाहन ढाई लाख की संख्या में है और वो बंद होते हैं तो कहीं ना कहीं जो परिवहन कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, जो उसमें कार्यरत हैं, रोजाना की नौकरी करते हैं, टैक्सी हो या मैक्सी हो संचालकों पर, तो उस पर खासा कहीं ना कहीं दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, रोजी रोटी का संकट आ सकता है। लेकिन इतना ज़रूर है, परिवहन विभाग ने ये पूरा प्रस्ताव बनाकर परि संभागीय परिवहन प्राधिकरण को सौंप दिया है और उसमें आगामी चार नवंबर को बैठक होनी है जिस पर यह चर्चा की जाएगी आखिरकार किस एंगल से हम इन जो ढाई ढाई लाख के करीब कमर्शियल वाहन हैं उनको बंद कर दिया जाए। और लेकिन महत्वपूर्ण इतना है कि ये सारे सिर्फ प्रदूषण से निपटने के लिए फैसले लिए जा रहे हैं। लेकिन मैं आपको ये भी बताऊं कि जिस तरह से साल दर साल एनजीटी भी लगातार प्रदूषण से निपटने के लिए ऐसे आदेश दे दिए जा दिए हैं अनेकों प्रदेशों में, उसमें उत्तराखंड भी है कि 10 साल से जितने भी पुराने वाहन हैं, कमर्शियल वाहन हैं, उनको उन पर प्रतिबंध कर दिया जाए।
जी।
लेकिन उसका कोई भी अभी अनुपालन उत्तराखंड में देखने को नहीं मिल रहा था। लेकिन अन्य राज्यों की बात दूसरी है, लेकिन उत्तराखंड में एनजीटी के आदेश का कोई अनुपालन अभी तक नहीं हो पाया। लेकिन अब ये एक कवायद दूसरी शुरू हुई है कि जो 10 साल पुराने कमर्शियल वाहन हैं उन पर प्रतिबंध कर दिया जाए। अब देखना यह है कि जिस तरह से परिवहन विभाग ने ये प्रस्ताव तैयार किया है उस पर अभी आगामी 4 नवंबर की जो बैठक होनी है संभागीय परिवहन प्राधिकरण की, उसमें क्या निकल कर आता है, किस तरीके से ये प्रस्ताव को रखा जाएगा और इस फैसले को किस तरीके से वो अभी उस पर मंथन किया जाएगा।
जी। विनोद, लेकिन इसको लेकर के क्या जो वाहन संचालक है उनकी तरफ से कोई विरोधाभास किया गया है?
लेकिन इतना जरूर है कि जो परिवहन संगठन है उन
क्योंकि एकाएक ढाई लाख से ज्यादा वाहन बंद होते हैं, रोजी रोटी का संकट तो आएगा ही, सीधे तौर पे यहाँ लोगों को इफेक्ट करेगा ये फैसला, लोगों को परेशानी होगी आवागमन में।
हम्म।
इसको लेकर के क्या किसी तरीके की हड़ताल की चेतावनी, घेराव की चेतावनी दी गई है इन वाहन संचालकों की तरफ से?
जी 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 निश्चित तौर पर प्रिया, मैंने जैसे आपको बताया कि ये फैसला एक ऐसा फैसला है उन कर्मचारियों के लिए जो पूरे दिन सेवा देते हैं और ऐसे टैक्सी संचालित करते हैं, मैक्सी में है, ट्रक चलाते हैं, बस चलाते हैं, तो तमाम उनके परिवार पर ये संकट आने वाला है रोजी रोटी का।
जी। जी।
खास तौर पर अगर बात की जाए तो परिवहन संगठन ने ये अभी आगाज़ किया है कि अगर इस फैसले को प्रस्ताव ये पारित किया जाता है या ये कमर्शियल वाहन जो दस साल पुराने हैं वो बंद हो जाते हैं तो संगठन पूरी तरह से सड़कों पर उतरेगा और पूरी तरह से परिवहन विभाग के खिलाफ धरना धरना प्रदर्शन और मोर्चा खोल देगा। लेकिन इतना जरूर है कि अभी फ़िलहाल आज भी उनका ये है कि आ, इस फैसले को लेकर वो अब प्रदर्शन करने वाले हैं। कुछ ही देर में वो सड़कों पर बैठेंगे। बैठकों का दौर परिवहन जो संगठन है, कर्मचारी संगठन है, उनका शुरू हो गया है, वो बैठक कर रहे हैं आखिरकार इस फैसले से कैसे निजात मिले। लेकिन इतना जरूर है परिवहन विभाग ने ढाई लाख जो कमर्शियल वाहन है उनकी एक प्रस्ताव तैयार कर उन पर प्रतिबंध करने के लिए संभागीय परिवहन प्राधिकरण को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है, प्रस्ताव सौंप दिया है।
हम्म। बिल्कुल, तो उत्तराखंड में भी अब एनजीटी के आदेशों का पालन होता दिख रहा है और सभी कॉमर्शियल वाहन जो 10 साल से ज्यादा पुराने हैं, 10 साल के हैं, उन्हें बंद करने के आदेश अब दिए गए हैं ये लागू हो सकता है।
लेकिन आगामी चार नवंबर को जो बैठक होनी है।
बहुत शुक्रिया विनोद आपका तमाम जानकारी देने के लिए। तो परिवहन विभाग का ये बड़ा फैसला।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा Twitter हैंडल है twitter.com/abpganga।